हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो अभी तक 2021 में, मतलब जनवरी 2021 से लेकर जून 2021 तक जितने भी प्रमुख नियुक्तियां हुई हैं, चाहे वो राष्ट्रीय स्तर पर हो या फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, जितनी भी नियुक्तियां पिछले छः विगत वर्षों विगत महीनों में हुई हैं, वो सारी नियुक्तियों को आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए वीडियो अब शुरू करते हैं। कह रहा है एयर मार्शल विवेक राम चौधरी। देखिए यह जो है जितना भी स्टैटिक फैक्ट है, इससे उतना ज़्यादा इसमें समझने वाली कुछ चीज़ें नहीं है, याद करने वाली चीज़ें ज़्यादा है। फिर भी इससे रिलेटेड जो कुछ भी होगा वो मैं आप लोगों को साथ ही साथ बताता चलूँगा। तो पहला कह रहा है एयर मार्शल विवेक राम चौधरी। तो विवेक राम चौधरी क्या नियुक्त हुए हैं? भारतीय सेना के नए उप प्रमुख नियुक्त हुए हैं। ध्यान रखिएगा ये नए उप प्रमुख हैं। वहीं अगर वायुसेना अध्यक्ष आपसे पूछ दे तब वो छब्बीसवें वायुसेना अध्यक्ष हैं, जिनका नाम है आर के एस भदौरिया। आगे कह रहा है न्यायमूर्ति एन बी रमना। न्यायमूर्ति एन बी रमना जो है वो भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने हैं और उनका कार्यकाल जो है वो 26 अगस्त 2022 तक रहेगा। वहीं आप लोगों को याद होगा कि जो सर्वोच्च न्यायालय का गठन संबंधी प्रावधान है वो अनुच्छेद 124 में वर्णित है। नेक्स्ट कह रहा है कि अरुण कुमार मिश्रा। अरुण कुमार मिश्रा की अगर हम लोग बात करते हैं तो अरुण कुमार मिश्रा कौन है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं, आठवें अध्यक्ष हैं। वहीं राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह एक स्वतंत्र वैधानिक संस्था है जिसकी स्थापना जो है वो मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों के तहत 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को की गई थी। आगे कह रहा है अरुण कुमार सिंह। अरुण कुमार सिंह क्या नियुक्त हुए हैं? ये भारतीय पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि बीपीसीएल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक यानी कि सीएमडी नियुक्त हुए हैं। बीपीसीएल की अगर हम लोग बात करते हैं तो बीपीसीएल की स्थापना जो है वो उन्नीस सौ बावन में हुई है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई में स्थित है। आगे कह रहा है जगन्नाथ विद्याधर महापात्र। जगन्नाथ विद्याधर महापात्र जो हैं वो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी के अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। एक चीज़ याद रखिएगा, यह केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के हैं। यही अगर आपसे पूछ दे सीबीआईसी यानी कि केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष कौन है, तब उनका नाम हो जाएगा एम अजीत कुमार। तो यहाँ प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी और सीबीआईसी में कंफ्यूज नहीं होना है। आगे कह रहा है सुरेश एन पटेल। सुरेश एन पटेल कौन है? ये नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं यानी कि सीवीसी। वहीं अगर हम लोग केंद्रीय सतर्कता आयोग की बात करते हैं तो यह एक स्वतंत्र निकाय है जो केवल संसद के प्रति जिम्मेदार होता है। केंद्रीय सतर्कता आयोग की अगर बात करते हैं तो उन्नीस सौ चौंसठ में जो के संथामन कमेटी आई थी उनकी अध्यक्षता वाली, वही भ्रष्टाचार निरोधक समिति की सिफारिशों पर केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना की ये किया था।
नेक्स्ट है हमारा संजीव कुमार। संजीव कुमार कौन नियुक्त हुए हैं? संजीव कुमार नियुक्त हुए हैं भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। वहीं एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की अगर बात करते हैं तो इसकी स्थापना जो है वो एक अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में स्थित है। आगे कह रहा है सुशील चंद्रा। सुशील चंद्रा कौन है? ये चौबीसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं। ठीक है, चुनाव आयोग में एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं। दो अन्य चुनाव आयुक्त, एक तो है राजीव कुमार जो कि पूर्व में वित्त सचिव थे और दूसरा है अनूप चंद्र पांडे। आगे कह रहा है अनूप चंद्र पांडे, तो अभी हम लोगों ने देखा अनूप चंद्र पांडे कौन है? भारत के नए चुनाव आयुक्त हैं। और अन्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार हैं। और मुख्य चुनाव आयुक्त पूछ दे तब चौबीसवां है, उनका नाम सुशील चंद्रा है। इसके साथ ही साथ कुछ उप चुनाव आयुक्त भी होते हैं। तो उप उप चुनाव आयुक्त की अगर हम लोग बात करते हैं तो उमेश सिन्हा, चंद्रभूषण कुमार और सुदीप जैन, यह तीनों कौन है? ये तीनों उप चुनाव आयुक्त हैं। आगे कह रहा है टीबी नरेंद्रन। टीबी नरेंद्रन कौन है? भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष हैं और 2021-22 के लिए वर्तमान में ये कौन है? वर्तमान में ये टाटा स्टील के सीईओ थे। वहीं अगर हम लोग सीआईआई यानी कि भारतीय उद्योग प्रति परिसंघ की बात करते हैं तो इसकी स्थापना जो है वो अठारह सौ पंचानवे में और हेडक्वार्टर जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट है हमारा एस रमनन। एस रमनन कौन है? ये सिडबी यानी कि भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक के नए अध्यक्ष और नए प्रबंध निदेशक नियुक्त किए गए हैं। वहीं अगर हम लोग सिडबी की बात करते हैं तो सिडबी की जो स्थापना है वो 2 अप्रैल 1990 को संसद के एक अधिनियम के तहत किया गया है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट है हमारा अधीर रंजन चौधरी। अधीर रंजन चौधरी की अगर बात करते हैं तो यह लोक लेखा समिति के अध्यक्ष हैं। लोक लेखा समिति से आप लोग भली भांति परिचित होंगे। कोई विपक्ष की नेता ही सामान्यतः इस समिति का अध्यक्ष चुना जाता है। इसमें पंद्रह सदस्य जो हैं वो लोकसभा से होते हैं और सात सदस्य जो हैं वो राज्यसभा से होते हैं। लघु लोक लेखा समिति को लघु लोकसभा भी कहा जाता है और इसको प्राकलन समिति की जुड़वा बहन भी कहा जाता है। आगे कह रहा है कि 2021 में नियुक्त विभिन्न उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। अभी आप लोगों को पता होगा कि भारत में वर्तमान में 25 उच्च न्यायालय हैं और जो 25वां उच्च न्यायालय है वो कौन है? वो आंध्र प्रदेश का अमरावती में जो 2019 में बना है वो 25वां उच्च न्यायालय है। क्लियर है? तो चलिए देखिए, कह रहा है कि पुलगेरू वेंकट संजय कुमार यह मणिपुर उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बने हैं। नियुक्ति तिथि आप लोगों को याद रखने की जरूरत नहीं है। यह मणिपुर उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बने हैं। मणिपुर उच्च न्यायालय की स्थापना जो है वो याद रख सकते हैं, वो 2013 में हुआ है और मणिपुर उच्च न्यायालय का जो मुख्य पीठ है वो इम्फाल में स्थित है।
वहीं राघवेंद्र सिंह चौहान की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये उत्तराखंड उच्च न्यायालय, उत्तराखंड उच्च न्यायालय की स्थापना 2000 में और मुख्य पीठ जो है वो नैनीताल में स्थित है। पंकज मित्तल की अगर बात करते हैं तो ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बने हैं। जितेंद्र कुमार माहेश्वरी की बात करते हैं तो यह सिक्किम के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बने हैं। सिक्किम की स्थापना, उच्च न्यायालय की स्थापना हुई है 1975 में और मुख्य पीठ जो है वो है गैंगटोक में। आगे कह रहा है सुधांशु घूलिया। सुधांशु घूलिया जो है वो गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। गुवाहाटी उच्च न्यायालय की स्थापना जो है वो 1948 में हुई थी, याद रखिएगा। हिमा कोहली की बात करते हैं तो यह तेलंगाना की बनी है और 2019 की 2019 में तेलंगाना का उच्च न्यायालय का गठन हुआ है और इसका जो मुख्य पीठ है वो हैदराबाद में स्थित है। वहीं की बात कर रहे हैं मोहम्मद रफ़ीक की तो यह मध्य प्रदेश के बने हैं। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की बात करते हैं तो 1956 में और मुख्य पीठ जो है वो जबलपुर में स्थित है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश का जो उच्च मुख्य न्यायाधीश हैं ये शायद स्पीडी के बुक में संजय यादव दिया हुआ है, देख लीजिएगा इसको एक बार थोड़ा सा क्रॉस चेक कर लीजिएगा। अभी रिसेंटली में मध्य प्रदेश के कौन है, ठीक है, मध्य प्रदेश के मोहम्मद रफ़ीक हैं या संजय यादव हैं, ये दोनों थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा। ऐसे मोहम्मद रफ़ीक ही हैं शायद, संजय यादव अब शायद इलाहाबाद चले गए हैं, ऐसा कुछ है। नेक्स्ट है हमारा M A Ganapati. M A Ganapati कौन है? ये राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं। एम एस गणपति कौन? एनएसजी यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के महानिदेशक। नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की अगर बात करते हैं तो इसकी स्थापना 1986 में और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में स्थित है। आगे कह रहा है कुलदीप सिंह। कुलदीप सिंह कौन है? कुलदीप सिंह नियुक्त किए गए हैं सीआरपीएफ के यानी केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं। सीआरपीएफ की अगर बात करते हैं तो सीआरपीएफ का हेडक्वार्टर जो है वो दिल्ली में स्थित है और इसका जो एक मोटो होता है सब चीज़ों का, तो इसका जो मोटो है सीआरपीएफ का वो है सेवा और निष्ठा यानी कि सर्विस एंड लॉयल्टी। नेक्स्ट है हमारा lieutenant general Tarun Kumar Aich. Lieutenant general Tarun Kumar Aich जो है वो एनसीसी यानी कि राष्ट्रीय कैडेट कोर के महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं। राष्ट्रीय कैडेट कोर की अगर बात करते हैं तो स्थापना 1948 में, हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में और इसका जो मोटो है वो है एकता और अनुशासन यानी कि यूनिटी एंड डिसिप्लिन। आगे कह रहा है कि lieutenant general Chandi Prasad Mohanty. Chandi Prasad Mohanty जो है वो vice chief of army staff नियुक्त हुए हैं। एक चीज़ याद रखिएगा, चंडी प्रसाद मोहंती जो है वो vice chief of army staff तो नियुक्त हुए ही हुए हैं, लेकिन भारत के जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं, जो कि पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं भी हैं, उनका नाम है बिपिन रावत। आगे कह रहा है कि प्रदीप कुमार नायर। प्रदीप कुमार नायर कौन नियुक्त हुए हैं? तो ये असम राइफल्स के महानिदेशक नियुक्त हुए हैं। असम राइफल्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसकी स्थापना जो है वो 1835 में कछार लेवी के नाम से हुआ था। फिर 1971 में इसका नाम बदलकर असम राइफल्स कर दिया गया और असम राइफल्स का जो मुख्यालय है वो इम्फाल में स्थित है। क्लियर है? तो याद रखिएगा चंदर नायर, प्रदीप चंद्र नायर जो है वो असम राइफल्स के महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं।
आगे कह रहा है सुबोध कुमार जायसवाल। सुबोध कुमार जायसवाल जो सीबीआई है उसके निदेशक नियुक्त किए गए हैं। सीबीआई की स्थापना बहुत बार पूछा जाता है, याद रखिएगा एक अप्रैल उन्नीस को हुआ है और हेडक्वार्टर जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। आगे कह रहा है कि S N Subrahmanyam, S N Subrahmanyam की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद यानी कि नेशनल सेफ्टी काउंसिल के अध्यक्ष बने गए हैं। सुब्रमण्यम की अगर हम लोग बात करते हैं तो इससे पहले सुब्रमण्यम जो थे वो भारत की सबसे बड़ी जो निर्माण कंपनी है एल एन टी लिमिटेड, उसके सीईओ और प्रबंध निदेशक रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा हिमा दास। हिमा दास की अगर हम लोग बात करते हैं तो हिमा दास से आप लोग भली भांति परिचित होंगे। ये विश्व अंडर ट्वेंटी एथलीट्स चैंपियनशिप जो कि 400 मीटर दौड़ की श्रेणी में जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला हैं। इनको आसाम के डीएसपी पद के लिए नियुक्त किया गया है और इन्हें ढींग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। आगे कह रहा है सिद्धार्थ मोहंती। सिद्धार्थ मोहंती की अगर हम लोग बात करते हैं तो भारतीय जीवन बीमा निगम लिमिटेड यानी कि life insurance corporation of corporation LIC के प्रबंध निदेशक नियुक्त किए गए हैं। वहीं एलआईसी की स्थापना की बात करते हैं तो एलआईसी की स्थापना जो है वो एक सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ है, याद रखिएगा। आगे कह रहा है टी रविशंकर। टी रविशंकर की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये कौन है? ये आरबीआई के चौथे डिप्टी गवर्नर हैं। आप लोगों ने पढ़ रखा होगा आरबीआई के एक गवर्नर होता है और चार डिप्टी गवर्नर होते हैं। तो अन्य तीन जो डिप्टी गवर्नर हैं उनका नाम है महेश कुमार जैन, माइकल पात्रा और एम राजेश्वर राय, और अभी जो नियुक्त हुए हैं उनका नाम है टी रविशंकर। वहीं अगर आपसे गवर्नर पूछ दे तो अभी जो है वो शक्तिकांत दास हैं जो कि पच्चीसवें गवर्नर हैं, याद रखिएगा। और एक चीज़ और आरबीआई से याद रखिएगा, मुख्य वित्तीय अधिकारी, मुख्य वित्तीय अधिकारी आरबीआई के कौन है? उनका नाम है सुधा बालकृष्णन। नेक्स्ट कह रहा है कि जयदीप भटनागर, जयदीप भटनागर को क्या नियुक्त किया गया है? प्रेस ब्यूरो, सूचना ब्यूरो जो है वो पीआईबी, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, उनके प्रधान महानिदेशक नियुक्त किया गया है। और यह जो है वो उनतीसवें हेड हैं, ये भी याद रखिएगा, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के उनतीसवें अध्यक्ष हैं जयदीप भटनागर। वहीं आगे कह रहा है कि वर्ष 2021 में नियुक्त विभिन्न देशों में भारत के राजदूत या उच्चायुक्त, विभिन्न देशों में भारत के राजदूत नियुक्त किए गए हैं, कौन कौन उनको देखते हैं। इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट है, आजकल पूछा जाता है एग्जाम में। एस इनबाक्सेकर जो है वो पपुआ न्यू गिनी के नियुक्त किए गए हैं। एस जानकी रमन जो है वो क्यूबा गणराज्य में भारत के राजदूत नियुक्त किए गए हैं। वहीं गुलखम जाथोम गंगटे जो है वो ट्यूनेशिया में भारत के राजदूत या उच्चायुक्त नियुक्त किए गए हैं। आगे कह रहा है बी श्याम, बी श्याम जो है वो आइसलैंड में नियुक्त किए गए हैं। संजीव कोहली सर्बिया के, आलोक रंजन झा बेलारूस के, एस बालचंद्रन सूरीनाम के, रामकरण वर्मा जो है वो मध्य अफ्रीकी गणराज्य के, प्रदीप कुमार यादव जो है वो लाइबेरिया के, वहीं आगे कह रहा है मनप्रीत बोहरा। मनप्रीत बोहरा जो है वो ऑस्ट्रेलिया के नियुक्त किए गए हैं। राजेश वैष्णव ये मोरक्को में नियुक्त किए गए हैं। संगीता बहादुर यह माल्टा में नियुक्त किए गए हैं। एस गोपाल कृष्णन ये मालावी गणराज्य में नियुक्त किए गए हैं। आगे कह रहा है वीरेंद्र कुमार पॉल, तो वीरेंद्र कुमार पॉल जो है वो सोमालिया में नियुक्त किए गए हैं। जयंत एन खोबर खोबरागडे जो है वो आसियान सचिवालय में नियुक्त किए गए हैं। अजीत विनायक गुप्ते यह मिस्र में नियुक्त किए गए हैं। शुभदर्शनी त्रिपाठी यह कजाकिस्तान में नियुक्त किए गए हैं। पूजा कपूर यह डेनमार्क में नियुक्त की गई हैं। और पी सुब्रमण्यम कार्तिकेयन यह जो है वो फिजी में भारत के राजदूत या उच्चायुक्त नियुक्त किए गए हैं। आगे फिर कह रहा है रेखा एम मेनन। रेखा एम मेनन कहाँ क्या नियुक्त की गई हैं? यह जो है वो नैस्कॉम की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त की गई हैं। नैस्कॉम की अगर बात करते हैं तो नैस्कॉम का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, National Association of Software and Service Companies, जिसकी स्थापना जो है वो 1988 में हुई है और हेडक्वार्टर जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। आगे कह रहा है विनीत अग्रवाल। विनीत अग्रवाल की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये एसचॉम, ये double S O C H A M होता है। इसका फुल फॉर्म होता है क्या? The Associated Chambers of Commerce and Industry of India, जिसकी स्थापना जो है वो 1920 में हुई है। इसके यह नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं विनीत अग्रवाल। क्लियर है? चलिए आगे कह रहा है उज्ज्वला सिंघानिया। उज्ज्वला सिंघानिया जो है वो फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ ध्यान रखिएगा लेडीज ऑर्गेनाइजेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। आपसे सिर्फ फिक्की के अध्यक्ष पूछेगा तब आपका आंसर हो जाएगा उदय शंकर, लेकिन अगर लेडीज ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष पूछेगा तब आपका आंसर हो जाएगा उज्ज्वला सिंघानिया। वहीं अगर हम लोग फिक्की की बात करते हैं तो फिक्की का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. आगे कह रहा है अजय सिंह। अजय सिंह जो है वो भारतीय मुक्केबाजी संघ के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। वहीं अगर भारतीय मुक्केबाजी संघ के महासचिव अगर आपसे पूछ ले तब, महासचिव अगर पूछ ले तब आपका आंसर हो जाएगा हेमंता कुमार कालिता। आगे कह रहा है विजय सांपला, यह राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी एनसीएससी के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग से आप लोग भली भांति परिचित होंगे। यह एक संवैधानिक निकाय है जो भारत में अनुसूचित जातियों के हितों की रक्षा के लिए कार्य करता है। वहीं आप लोगों को एक ये अनुच्छेद याद होगा, अनुच्छेद 338, जो कि अनुसूचित जाति आयोग से संबंधित है। आगे कह रहा है दुष्यंत चौटाला। दुष्यंत चौटाला जो है वो table tennis federation of India के अध्यक्ष बनाए गए हैं और वर्तमान में हरियाणा के उप मुख्यमंत्री भी हैं। आप लोगों को याद होगा कि अगर हरियाणा के मुख्यमंत्री की बात करते हैं तो हरियाणा के मुख्यमंत्री वर्तमान में हैं मनोहर लाल खट्टर। आगे कह रहा है संजय कपूर। संजय कपूर कौन नियुक्त किए गए हैं? तो ये अखिल भारतीय शतरंज संघ के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं संजय कपूर। वहीं अगर आपसे सचिव पूछ दे कि अखिल भारतीय शतरंज संघ के सचिव कौन है, तब उनका नाम है भरत सिंह चौहान, याद रखिएगा भरत सिंह चौहान। स्थापना जो है वो भारतीय अखिल भारतीय शतरंज संघ का हुआ है उन्नीस सौ इक्यावन में और हेडक्वार्टर जो है वो चेन्नई में स्थित है।
वहीं आगे कह रहा है नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी जो है वो सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष बने हैं और ये जो है वो पंद्रहवें प्रधानमंत्री हैं, ये तो ये आप लोगों को याद ही होगा। चलिए आगे कह रहा है कि 2021 में बने विभिन्न संगठन या कंपनी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ की बात कर रहा है। अमिताभ कांत कह रहा है, अमिताभ कांत जो है वो नीति आयोग के पुनः सीईओ बन गए हैं, मतलब पहले भी यही थे और फिर से दोबारा इन्हीं को बना दिया गया है। इनके कार्यकाल में एक साल की वृद्धि कर दी गई है और 30 जून 2022 तक इनको नीति आयोग के पुनः सीईओ बना दिया गया है। वहीं नीति आयोग के अध्यक्ष की बात करते हैं तो आप लोग इससे भलीभांति परिचित होंगे। अध्यक्ष जो तत्कालीन प्रधानमंत्री होते हैं वही होते हैं, तो अभी अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी। उपाध्यक्ष की अगर बात करते हैं तो उपाध्यक्ष हैं डॉक्टर राजीव कुमार। वहीं नीति आयोग की अगर बात करते हैं तो नीति आयोग का फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India, जिसको कि 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग के स्थान पर लाया गया था। आगे कह रहा है R S Sharma. R S Sharma की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के सीईओ हैं और आयुष्मान भारत के भी सीईओ हैं। आयुष्मान भारत की बात करते हैं तो आप लोगों को याद होना चाहिए, आयुष्मान भारत जो है वो 23 सितंबर 2018 को झारखंड की राजधानी रांची से लॉन्च किया गया था और इसमें 5 लाख तक का कैश रहित स्वास्थ्य सुविधा निःशुल्क उपलब्ध कराया जाता है। आगे कह रहा है रवि कपूर। रवि कपूर जो है वो संसद टीवी के प्रथम सीईओ हैं। आप लोग इस चीज़ को याद रखिएगा, संसद टीवी जो है वो राज्यसभा टीवी और लोकसभा टीवी इन दोनों को मर्ज कर कर नया संसद टीवी बना दिया गया है और संसद टीवी के प्रथम सीईओ जो है वो हैं रवि कपूर। आगे कह रहा है सौरभ गर्ग। सौरभ गर्ग की अगर बात करते हैं तो यह भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी कि U I D A A, the unique identification authority of India के सीईओ हैं। वहीं U I D A A की बात करते हैं तो इसकी गठन जो है वो 2009 में किया गया था और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में स्थित है। आगे कह रहा है जे वेंकट रमू। जे वेंकट रमू जो है वो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के सीईओ नियुक्त किए गए हैं। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की शुरुआत याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। यह जो है वो 1 सितंबर 2018 को हुआ है इसका शुरुआत और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में स्थित है। वहीं आगे कह रहा है एंडी जेसी। एंडी जेसी जो है वो अमेजन के सीईओ नियुक्त किए गए हैं। इससे पहले जो अमेजन के फाउंडर थे जिनका नाम है जेफ बेजोस, वही अमेजन के सीईओ भी थे, लेकिन अब जो अमेजन के नए सीईओ बन गए हैं उनका नाम है एंडी जेसी। अमेजन की अगर बात करते हैं तो इसकी स्थापना जो है वो उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ है और हेडक्वार्टर जो है वो वाशिंगटन डीसी में स्थित है। आगे कह रहा है कि मार्क लिस्टोसले लिस्टोसेला, तो ये टाटा मोटर्स के सीईओ हैं और टाटा मोटर्स के चेयरमैन की अगर बात करते हैं तो वो कौन है, एन चंद्रशेखरन है। आगे कह रहा है सुनीत शर्मा। सुनीत शर्मा जो है वो रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं सीईओ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इन्होंने इससे पहले कौन थे, बीके यादव थे, ठीक है। तो ये जो है मतलब सुनीत शर्मा जो है वो बीके यादव का स्थान लिए हैं और इससे पहले सुनीत शर्मा जो थे वो पूर्वी रेलवे के महाप्रबंधक थे।
आगे कह रहा है नीरज बजाज। नीरज बजाज की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये कौन है? ये बजाज ऑटो के चेयरमैन हैं। इसका बजाज ऑटो के एस्टेब्लिशमेंट, हेडक्वार्टर ये सब आपसे नहीं पूछा जा सकता है, इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ। मैं वही बता रहा हूँ जिसके एग्जाम में पूछने की पॉसिबिलिटीज है। आगे कह रहा है रमेश पवार। रमेश पवार की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच नियुक्त किए गए हैं। आगे है डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन की बात करते हैं तो ये स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं और ये डब्ल्यू एच ओ के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के चेयरमैन भी हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि डब्ल्यू एच ओ के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के चेयरमैन कौन है, तब हैं डॉक्टर हर्षवर्धन। आगे कह रहा है सुभाष कुमार। सुभाष कुमार की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये ओ एन जी सी के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक नियुक्त किए गए हैं। ओ एन जी सी यानी कि oil and natural gas corporation, जिसकी स्थापना जो है वो उन्नीस सौ छप्पन में और हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में स्थित है। आगे कह रहा है आयशा अजीज। आयशा अजीज की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये भारत की सबसे युवा महिला पायलट बनी है मात्र 25 वर्ष में और ये जम्मू कश्मीर के रहने वाली हैं। नेक्स्ट है हमारा मल्लिकार्जुन खड़गे। मल्लिकार्जुन खड़गे जो है वो राज्यसभा में विपक्ष के नेता हैं। राज्यसभा से आप लोगों को कुछ चीज़ें याद होना चाहिए, जैसे राज्यसभा का संरचना जो है वो अनुच्छेद 80 में है। सदस्यों की अधिक से अधिक संख्या 250 हो सकती है और सदस्यता के लिए जो न्यूनतम आयु है वो 30 वर्ष है। आगे कह रहा है अतीश चंद्र। अतीश चंद्र की अगर बात करते हैं तो ये भारतीय खाद्य निगम यानी FCI food corporation of India के नए अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक नियुक्त किए गए हैं। एफसीआई की स्थापना जो है वो 1965 में हुई है और हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में स्थित है। आगे कह रहा है सोमा मंडल। सोमा मंडल की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड यानी कि सेल की अध्यक्ष हैं और साथ ही साथ standing council of public enterprises की भी अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट है हमारा आदार पूनावाला। आदार पूनावाला से आप लोग, इनका नाम अभी बहुत ज़्यादा चलन में रहा था। ये सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ हैं और साथ ही साथ मैग्मा फिनकार्ट लिमिटेड के चेयरमैन भी नियुक्त किए गए हैं। आगे कह रहा है सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम। सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी जो नाडा है, मतलब नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसकी स्थापना जो है वो 2005 में, हेडक्वार्टर जो है वो नई दिल्ली में स्थित है, उनके महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं। तो नाडा के महानिदेशक कौन है? सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम। आगे कह रहा है जीपी सामंत। जीपी सामंत जो है वो भारत के मुख्य सांख्यिकीविद हैं। नेक्स्ट है हमारा पूनम गुप्ता। पूनम गुप्ता जो है वो national council of applied economic research यानी कि एनसीएईआर की पहली महिला महानिदेशक हैं। आगे कह रहा है कि 2021 में नियुक्त हुए विभिन्न मंत्रालयों के सचिव की अगर बात करते हैं तो अनिल कुमार झा को जनजातीय मामले के सचिव नियुक्त किया गया है। वहीं बी आर सुब्रमण्यम की अगर हम लोग बात करते हैं तो बी आर सुब्रमण्यम को वाणिज्य सचिव नियुक्त किया गया है। आगे है टी बी सोमनाथन। टी बी सोमनाथन को वित्त सचिव। तरुण बजाज की बात करते हैं तो तरुण बजाज को राजस्व सचिव। एक बार मैं रिकॉल कर देता हूं, जनजातीय मामले के सचिव हैं अनिल कुमार झा, वाणिज्य सचिव हैं बी आर सुब्रमण्यम और वित्त सचिव हैं टी बी सोमनाथन और राजस्व सचिव हैं तरुण बजाज।
ये थे कुछ राष्ट्रीय नियुक्तियां। अब हम लोग देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां जो कि जनवरी 2021 से लेकर जून 2021 तक के हैं। पहला कह रहा है रंजीत सिंह डिसाले। रंजीत सिंह डिसाले जो हैं वो विश्व बैंक के शिक्षा सलाहकार बनाए गए हैं और यह महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। इन्होंने ग्लोब टीचर प्राइज 2020 भी जीता है। नेक्स्ट है हमारा अब्दुल्ला शाहिद। अब्दुल्ला शाहिद की अगर बात करते हैं तो ये मालदीव के विदेश मंत्री हैं और इनको संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष चुना गया है। नेक्स्ट है हमारा मोईद यूसुफ। मोईद यूसुफ की अगर बात करते हैं तो यह पाकिस्तान के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं और यह पाकिस्तान के सबसे युवा राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार भी बने हैं। नेक्स्ट है हमारा जेक सुलिवन। जेक सुलिवन की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट है हमारा नरिंदर बत्रा। नरिंदर बत्रा की अगर बात करते हैं तो ये अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। आगे कह रहा है P R Sreejesh. P R Sreejesh की बात करते हैं तो ये अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के एथलीट समिति में सदस्य चुने गए हैं। नेक्स्ट है हमारा हिमंत बिस्वा शर्मा। हिमंत बिस्वा शर्मा जो है वो विश्व बैडमिंटन महासंघ परिषद में चुने गए हैं और यह वर्तमान में असम के मुख्यमंत्री और बैडमिंटन एशिया के उपाध्यक्ष भी हैं। नेक्स्ट है हमारा जगजीत पवाड़िया। जगजीत पवाड़िया की अगर बात करते हैं तो ये अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स लिमिटेड बोर्ड के अध्यक्ष चुने जाने वाली प्रथम भारतीय महिला हैं। नेक्स्ट है हमारा नौरा अलमतरोसी। यह जो है वो यूएई की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री के रूप में चुने गई हैं। नेक्स्ट हमारा गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू की अगर बात करते हैं तो ये रासायनिक हथियार निषेध संगठन के बाहर लेखक परीक्षक नियुक्त किए गए हैं और इससे पहले यह जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल भी थे, ये भी याद रखिएगा। अब जो जम्मू कश्मीर के उप अब जो उपराज्यपाल हैं उनका नाम है मनोज सिन्हा। नेक्स्ट है हमारा कि नाजत समीम खान खान नाजत समीम खान की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद की अध्यक्ष नियुक्त की गई हैं। नेक्स्ट हमारा जिल बिडेन। जिल बिडेन की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन जो हैं उनकी पत्नी हैं और ये संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की प्रथम महिला बनी हैं। नेक्स्ट हमारा Douglas Emhoff. Douglas Emhoff की अगर बात करते हैं तो ये अमेरिका के पहले सेकंड जेंटलमैन बने हैं जो कि कमला हैरिस के पति हैं। डगलस एमहॉफ नाम याद रखिएगा, कमला हैरिस के पति हैं और ये अमेरिका के पहले सेकंड जेंटलमैन बने हैं। नेक्स्ट है हमारा आशीष चांद्रोकर। आशीष चांद्रोकर की अगर बात करते हैं तो ये विश्व व्यापार संगठन में भारत के अस्थायी मिशन में काउंसलर नियुक्त किए गए हैं। आगे है जय शाह। जय शाह की अगर बात करते हैं तो ये बीसीसीआई के वर्तमान सचिव हैं और साथ ही साथ एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष भी चुने गए हैं।
आगे कह रहा है नागोजी ओंकोजो इबियाला, ये ये जो है वो विश्व व्यापार संगठन की महानिदेशक नियुक्त की गई हैं और ये पहली महिला और पहली अफ्रीकी जो हैं नाइजीरिया की जो महानिदेशक नियुक्त की गई हैं। नेक्स्ट है हमारा अजय मल्होत्रा। अजय मल्होत्रा की अगर बात करते हैं तो ये मानवाधिकार परिषद के सलाहकार समिति के पहले भारतीय अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। आगे कह रहा है डॉक्टर अजय माथुर। डॉक्टर अजय माथुर की अगर बात करते हैं तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय सोलर अलायंस है जिसका हेडक्वार्टर जो है वो गुरुग्राम में स्थित है, उनके महानिदेशक के रूप में नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट है हमारा सत्य नडेला। सत्य नडेला की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये पहले माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के सीईओ थे, लेकिन अब माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के चेयरमैन बना दिए गए हैं और इनका जन्म जो है वो भारत के हैदराबाद शहर में हुआ था। आगे है हमारा कि मागू बर्गीज, ये भारतीय मूल के हैं, ये जो बाइडेन के उप सहायक और व्हाइट हाउस सैन्य कार्यालय के निदेशक नियुक्त किए गए हैं। वहीं है डॉक्टर राज अय्यर, ये भी भारतीय मूल के हैं, ये अमेरिकी सेना के पहले मुख्य सूचना अधिकारी यानी कि सीआईओ नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट है हमारा प्रोनीता गुप्ता, ये भी भारतीय मूल की हैं और ये घरेलू नीति परिषद में श्रम एवं कामगारों के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति की विशेष सहायक नियुक्त की गई हैं। नेक्स्ट है हमारा बनीता गुप्ता। बनीता गुप्ता भी भारतीय मूल की हैं और ये अमेरिका की पहली भारतीय मूल की सहयोगी या फिर एसोसिएट अटॉर्नी जनरल नियुक्त की गई हैं। आगे कह रहा है अरुण वेंकटरमन। अरुण वेंकटरमन जो है वो भारतीय मूल के हैं और ये अमेरिका और विदेश वाणिज्यिक सेवा के महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट है हमारा डॉक्टर शंकर घोष। डॉक्टर शंकर घोष ये भारतीय मूल के हैं और ये अमेरिका के नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेज के लिए चुने गए हैं। नेक्स्ट हमारा नीरा टंडन। नीरा टंडन ये भारतीय मूल की हैं और ये अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन की वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त की गई हैं और वर्तमान में ये सेंटर फॉर अमेरिकन प्रोग्रेस की अध्यक्ष भी हैं। आगे कह रहा है कि नैरीन हसन। नैरीन हसन भी भारतीय मूल की हैं और ये न्यूयॉर्क के फेडरल रिजर्व बैंक की प्रथम उपाध्यक्ष और मुख्य परिचालन अधिकारी नियुक्त की गई हैं। आगे कह रहा है विवेक मूर्ति। विवेक मूर्ति की अगर बात करते हैं तो ये भी भारतीय मूल के हैं और ये अमेरिका के सर्जन जनरल नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट है हमारा भाव्या लाल। भाव्या लाल की अगर बात करते हैं तो ये भी भारतीय मूल की हैं और ये अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के कार्यकारी प्रमुख नियुक्त की गई हैं। नेक्स्ट हमारा उषा राय मोनारी, यह भी भारतीय मूल की हैं और ये जो संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम होता है यूएनडीपी की अंडर महासचिव और एसोसिएट एडमिनिस्ट्रेटर नियुक्त की गई हैं।
नेक्स्ट है हमारा आलोक शर्मा। आलोक शर्मा की अगर बात करते हैं तो ये भारतीय मूल के ही हैं और संयुक्त राष्ट्र जो कॉप 26 जलवायु सम्मेलन है उसके अध्यक्ष हैं। कॉप 26 का आयोजन जो है वो ग्लासगो में किया जाएगा। तो यह थे कुछ अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां। अब हम लोग देखते हैं जो वर्ष 2021 में नियुक्त जो राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री हैं वो देखते हैं। सबसे पहले एशिया के देखते हैं। तो एशिया में जो मंगोलिया आता है वो मंगोलिया के राष्ट्रपति नए बने हैं उखना सुले उसना उखना सुरेल खुश, इन लोगों का नाम भी ऐसा रहता है, उसना खुरेल सुख। वहीं अगर मंगोलिया की राजधानी की बात करते हैं तो मंगोलिया की राजधानी है उलन बातोर। नेक्स्ट हमारा इजराइल। इजराइल के राष्ट्रपति की अगर बात करते हैं तो उनका नाम है इसाक हर्गेज और प्रधानमंत्री इजराइल के बने हैं नफ्ताली बेनेट। ये दोनों नए बने हैं। और इजराइल के मुख्यमंत्री, सॉरी मुख्यमंत्री बोल रहा हूँ, इजराइल का कैपिटल जो है वो यरूशलेम में है और यहाँ की करेंसी जो है वो है न्यू सेकल। नेक्स्ट है हमारा सीरिया। सीरिया के राष्ट्रपति बशर अल असद बने हैं और ये चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं। वहीं सीरिया की जो राजधानी है वो कहाँ है? दमस्कस। नेक्स्ट है हमारा वियतनाम। वियतनाम की अगर बात करते हैं तो इनके प्रधानमंत्री बने हैं फाम मिन चिन और राष्ट्रपति बने हैं गुएन जुआन फुक। वहीं वियतनाम की राजधानी है हनोई और यहाँ की करेंसी है डोंग। नेक्स्ट हमारा किर्गिस्तान। किर्गिस्तान की अगर बात करते हैं तो यहाँ के राष्ट्रपति चुने गए हैं सादिर जापारोव और किर्गिस्तान की राजधानी है बिश्केक। नेक्स्ट हमारा ईरान। ईरान के राष्ट्रपति कौन नियुक्त किए गए हैं? ईरान के राष्ट्रपति नियुक्त किए गए हैं इब्राहिम रईसी। ईरान की राजधानी है तेहरान और यहाँ के संसद को बोला जाता है मजलिस। ये थे कुछ एशिया के कंट्रीज। अब हम लोग देखते हैं कुछ यूरोप के कंट्रीज को। नीदरलैंड की अगर बात करते हैं तो यहाँ के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं मार्के रूटे। नीदरलैंड के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं मार्के रूटे। नीदरलैंड की राजधानी है कहाँ? एम्स्टर्डम और यहाँ की करेंसी है गिल्डर गिल्डर। नेक्स्ट हमारा स्लोवाकिया। स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री का नाम है एडुआर्ड हेगर और स्लोवाकिया की राजधानी है ब्रातिस्लावा। नेक्स्ट हमारा कोसोवो। कोसोवो की अगर बात करते हैं तो यहाँ के राष्ट्रपति बनी है बोजोसा उस्मानी और कोसोवो की राजधानी है प्रिस्टना। नेक्स्ट हमारा इटली। इटली के प्रधानमंत्री कौन नियुक्त किए हैं? मारियो दार्गी जो है वो इटली के प्रधानमंत्री नियुक्त किए हैं। इटली की राजधानी है रोम और यहाँ की करेंसी है यूरो। आगे है जॉर्जिया। जॉर्जिया की अगर बात करते हैं तो यहाँ के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए इराकली गरीब चिली श्रीली और यहाँ की कैपिटल क्या है? यहाँ की कैपिटल है तिबलिसी, जॉर्जिया की कैपिटल।
आगे है पुर्तगाल। पुर्तगाल की अगर बात करते हैं तो यहाँ के राष्ट्रपति बने हैं मार्सेलो रेबेलो डी सोसा और पुर्तगाल की राजधानी है लिस्बन। अब कुछ हम लोग अफ्रीका के देश देखते हैं। इसके जो है कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, यहाँ के प्रधानमंत्री बने हैं जीन मिशेल सामा लुकोडो। वहीं अगर हम लोग तंजानिया की बात करते हैं तो तंजानिया के राष्ट्रपति बनी हैं सुआमा सुलहू। ये तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति भी बनी है। देखिए ये सब जो क्वेश्चन है, जैसे कि तंजानिया की बनी तो हैं लेकिन तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति भी बनी है, तो इसके साथ कुछ एक्स्ट्रा चीज़ है, तो इसको एग्जाम में पूछे जाने का चांसेस ज़्यादा है। नेक्स्ट है हमारा युगांडा। युगांडा की अगर हम लोग बात करते हैं तो युगांडा की राजधानी कहाँ है ये बताइए, तो कंपाला है युगांडा की राजधानी और यहाँ के राष्ट्रपति नियुक्त किए गए हैं योवेरी मुसेवेनी। वहीं आगे है कांगो गणराज्य। कांगो गणराज्य की अगर बात करते हैं तो यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? डेनिस ससो नगोसे और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं अनातोले। वहीं आगे है नाइजर। नाइजर की राजधानी है नियामी, याद रखिएगा नाइजर की राजधानी है नियामी और यहाँ के राष्ट्रपति हैं मोहम्मद बजूम और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं ओहोमू मोयोडो महामदो। नेक्स्ट है हमारा ओसानिय देश सोआमा। इसकी प्रधानमंत्री नियुक्त कौन किए गए हैं? फियामे नाओफी मथापा, ये प्रथम महिला प्रधानमंत्री हैं। तो यह जो अभी हम लोगों ने देखा यह था 2021 की कुछ प्रमुख नियुक्तियां। इसमें हम लोगों ने जनवरी 2021 से जून 2021 तक के कुछ प्रमुख नियुक्तियां देखे हैं। अगले वीडियो में हम लोग एक ऑबिचुअरी से क्वेश्चन देखेंगे। ऑबिचुअरी का मतलब 2021 में जो प्रमुख निधन हुए हैं जनवरी 2021 से लेकर जून 2021 तक, वो उसका अगला वीडियो जो होगा वो आप लोगों के सामने प्रस्तुत किया जाएगा। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए आप लोगों से मैं हर वीडियो में रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ आप लोग एक लाइन कमेंट जरूर कीजिए। जो भी जैसा भी आपका रिव्यू है, अच्छा लग रहा है अच्छा बताइए, ख़राब लग रहा है ख़राब बताइए, कुछ इसमें और मॉडिफिकेशन चाहते हैं वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्योंकि देखिए कमेंट नहीं मिलता है तो मुझे ये लगता है कि आप लोग सेटिस्फाइड नहीं हैं। मैं पूरी कोशिश करता हूँ, यह चैनल जो है वो पूरी तरह से आप लोगों के लिए डेडिकेटेड है। मैं पूरी मेहनत करता हूँ, मेरा दिन भर मुझे शेड्यूल नहीं मिलता है, मैं रात को वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ, फिर आप लोगों को अपलोड करके वीडियो देता हूँ ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। मैं पूरे शुरू से वीडियो के अंत तक मैं कभी भी कोई टाइम वेस्ट वाली चीज़ें नहीं करता हूं, क्योंकि मुझे टाइम का इंपॉर्टेंस पता है। लेकिन फिर भी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहती है कि आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि कमेंट नहीं आप लोग करते हैं तो मुझे ये लगता है कि वीडियो जो है वो आप लोगों को पसंद नहीं आ रहा है। तो आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूँ कि आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए, जो भी है, अच्छा लग रहा हो ख़राब लग रहा हो, वो आप अपने ओपिनियन ज़रूर रखिए। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तब तक के लिए घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ाई कीजिए। Thanks for watching.